श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, कल 23 जुलाई को सावन मास के पवित्र महीने की शनिवार की दसवीं तिथि है और आपको कर्ज मुक्ति का बहुत ही आसान सा सरल सा उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, बड़े ही ध्यान से इस उपाय को सुनना। देखिए, यदि आपके जीवन की कर्ज की समस्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है, कर्ज खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है, तो आपको ये उपाय जरूर करना चाहिए। ये जो उपाय है आप सावन मास के किसी भी दशमी तिथि पर कर सकते हैं, उजाले की हो या अंधेरे की हो, यानी कि कृष्ण पक्ष की हो या शुक्ल पक्ष की हो, किसी भी दशमी तिथि पर, केवल सावन मास की दशमी तिथि पर आपको करना है। देखिए, करना क्या है, आपको शमी के पत्ते लेना है, कम से कम 11, 21 या 31, जो भी आप ले सके आपको लेना है शमी के पत्ते, ठीक है। शमी का जो पौधा होता है वो मुख्य रूप से शनि देव का पौधा माना जाता है और शनिवार का दिन भी है तो इससे शनि दोष से भी आपको राहत मिलेगी। देखिए, करना क्या है, आपको शमी के पत्ते लेना है, साथ में थोड़ा सा शहद लेना है, एक दो चम्मच आप शहद ले लें और आपको क्या करना है, एक तांबे के पात्र के अंदर जल भी लेना है। ये सामग्री लेकर के आपको शिव मंदिर में जाना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए सबसे पहले आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर जल अर्पित कर देना है। आ गई आपको बात समझ में। अब आप क्या करेंगे, जो आप शमी पत्ते लेकर के आए ना, उनको आपको शहद के अंदर डुबोना है। जो शमी के पत्ते हैं बिल्कुल चिपक जाएंगे और वो चिपके हुए ही शमी के पत्ते आपको भगवान शिव के ऊपर अर्पित करना है, उनका श्रृंगार करना है। शमी के पत्ते शहद में डुबो करके आपको उनका श्रृंगार करना है। जैसे ही आप श्रृंगार करेंगे तो लिंग पुराण और नर्मदा पुराण के अनुसार जो व्यक्ति सावन मास की दशमी तिथि पर भगवान शिव के ऊपर इस प्रकार से श्रृंगार करता है तो भगवान शिव उसके घर में धन धान्य के भंडार भर देते हैं और जो भी कर्ज है वो धीरे धीरे समाप्त हो जाता है। केवल दशमी तिथि के दिन ही ये उपाय किया जा सकता है, तो आप 23 जुलाई को शनिवार की दशमी तिथि पर आपको ये उपाय जरूर करना चाहिए। अगर कुछ भी चीज समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।